Hello Bodybuilders, so मैंने अभी लास्ट एक वीडियो बनाया था जिसका नाम था AMP, AMP के उपर मैंने वीडियो बनाया था जो हमारा pre-workout है तो उसके बहुत सारे लोग ने मुझे personally message भी किया था कि सर मुझे HCG के उपर बनाईए तो आज जो हमारा topic होने वाला है, वो होने वाला है post cycle therapy, जिसको हम लोग बोलते हैं PCT PCT कव होता है, जब हम लोग कोई cycle design करते हैं या cycle हम लोग लेते हैं, तो उसके बाद लेता है, जिसके हम लोग बोलते हैं washout, जो हमारे body से washout होता है तो इसके अंदर में आज आप लोग की साथ चर्चा करने वाला हूं कि कौन सा कौन सा हम लोग यूज करते हैं, तो सबसे पहले मेरे पास message इसार थे HCG, ठीक है 5000 IU का भी आता है, तो 5000 IU आपको week में दो बार ले सकते हैं, तो यह रहते हैं आपकी doses, और साथी साथ आप लोग इसके लिए testosterone जो आपका release होता है, वो तुरंत बहिंदा हो जाए, इसके लिए आप उसके लिए आप natural भी process चालू रख सकते हो, लाइक पश्वगंदा हो गया गोब शुरा हो गया, तो आप यह daily basis पे after meal ले सकते हो, और आपको यह चीज की पता होना चाहिए, कि आप कब करना है PCT, तो PCT जो है, आप जब cycle finish करते हो, तो आप 10 दिन के बाद PCT अपना चालू कर सकते हो, और कभी भी आप cycle लो, तो जूसरा cycle चालू करने से पहले आपको यह चीज का ध्यान रखना है, कि आप जितने भी मंत का cycle लिया हो, उतना आपको बीच में gap करना पड़ेगा, लाइक अगर तीन मैन निकाल लिया है, तो लिड़ मैन आपको gap रखना पड़ेगा, और आपको यह चीज का ध्यान रखना है, अगर आपने छोटी cycle लिया है, यह चाइना बॉली है, मैंने यह लिया है, तो क्या मैं PCT करना ज़रूरी है, तो नहीं, इसने अंदर ज़रूरी नहीं है, और भी अगर आपको ऐसा कोई questions है, तो आप comment में आज पूछ सकते, thank you